संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। क्षेत्रवासियों संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। क्षेत्रवासी तुम संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। क्षेत्रवासियों संघर्ष करो।
रीठा साहिब की बात आप कर रहे हैं, रीठा साहिब धानाचूली होते हुए 180 किलोमीटर पड़ता है, यहाँ से 110 किलोमीटर पड़ता है। ये सिखों के लिए भी बहुत गौरव वाली बात है कि उनको इतना शॉर्ट रास्ता यहाँ से मिला था, आज वो रास्ता भी उनके लिए भी बंद हो गया है।
एक ही डिलीवरी अभी रास्ते में ही हुई है तो वो कितना रोते हुए गई, लगा लो कितनी परेशानी वाली बात है ना।
नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम लोग हैं हल्द्वानी के पास में हैड़ाखान मार्ग है। काठगोदाम से हैड़ाखान जाता है, रीठा साहिब जाता है, इसके अलावा लोहाघाट जाता है। लेकिन वो मार्ग में अचानक ही कुछ दिन पहले भूस्खलन हुआ था। इसके अलावा जो भूकंप आया था उसके झटके के बाद ये पहाड़ सहन नहीं कर पाया और पूरा का पूरा गिर गया। करीब 100 से ज़्यादा गांव यहाँ से प्रभावित है। हम लोग उसी जगह पर मौजूद है इस समय, काठगोदाम इलाका है। हमारे साथ में वो लोग हैं जो लोग लगातार परेशान हैं, यहाँ के दुख दर्दों को सहन कर रहे हैं, लेकिन अब असहनीय होने के बाद ये सब लोग सड़क पर उतर आए हैं। तो सड़क पर हम दिखाना चाहेंगे ये सारे ही लोग इस बात से परेशान हैं, ना ही स्वास्थ्य सेवाएं इनको पहुँच पा रही हैं, ना ही आवागमन का यहाँ पर रास्ता है। हम लोगों से बातचीत करते हैं, स्थानीय लोग हैं यहाँ पर। सबसे पहले बातचीत करते हैं, आप किस विभाग से हैं या क्या काम करते हैं, किस तरीके की परेशानियों को उठाना पड़ रहा है आपको?
सर नम, नमस्कार सर, मैं रमेश जोशी, ग्राम सभा पसौली का एक आम नागरिक। यहाँ पर चौदह नवंबर को जो है भूस्खलन हुआ। भूस्खलन के बाद जो है कई लोग यहाँ पर आए, हमारे माननीय विधायक जी भी आए, विभागीय लोक निर्माण विभाग के अधिकारी आए। आज रोड खोल देंगे, कल खोल देंगे, वैकल्पिक व्यवस्था बनाएंगे। वैकल्पिक व्यवस्था के लिए इन्होंने दो जगह से इन्होंने वैकल्पिक व्यवस्था के लिए दो जगह से इन्होंने मशीनें भी दे रखी हैं। रोड वहाँ चल भी रहा काम, पर वो रोडें ऐसी हैं, एक पाँच एक छः का उन पर ग्रेड है, एक सिर्फ उस पर फोर बाई फोर के अलावा दूसरी गाड़ी नहीं जा सकती। मैं शासन और प्रशासन को पूछता हूँ, जो वैकल्पिक व्यवस्था में ये रोडें काट रहे हैं, उस पर अगर एक मरीज को बैठा के एम्बुलेंस जो होती है शादी एम्बुलेंस, उससे मरीज को अगर घर पहुंचाते हैं तो हम कहते हैं वैकल्पिक व्यवस्था बना रहे हैं। ये मुख्य मार्गों की क्यों नहीं खोल रहे हैं, वैकल्पिक मार्गों के चक्कर में क्यों पड़े हैं ये? इनको ये मुख्य मार्ग जो पचास साल पुराना मार्ग है इसको खोलना चाहिए, न कि जो वैकल्पिक व्यवस्था। यहाँ पे कहते हैं पीडब्ल्यूडी ने जो है लोक निर्माण विभाग ने सर्वे करी, टोटली दो किलोमीटर इसको जोड़ने के लिए यहाँ पे रास्ता बनना था, उसके लिए कह रहे हैं ये जंगलात की परमिशन चाहिए। यहाँ आगे जब ये विजयपुर से ओखलढुंगा इसको जोड़ रहे हैं, यहाँ से बीस किलोमीटर को कटअप कर रहे हैं ये, यहाँ से क्या बीस किलोमीटर तक कोई लोग नहीं रहते हैं, वहाँ पर वैकल्पिक व्यवस्था बना रहे हैं। तो वैकल्पिक व्यवस्था यहाँ से क्यों नहीं शुरू करी इन्होंने? ये डबल इंजन की सरकार क्या कर रही है?
बिल्कुल वैकल्पिक व्यवस्था की बात लोग कर रहे हैं यहाँ पर। आप देख रहे होंगे, ये ये मैं दिखाना चाहूँगा, अपने साथी से कहूँगा थोड़ा सा ये दिखाएंगे।
डबल इंजन की सरकार क्या कर रही है? कहती है हम डबल इंजन की सरकार हैं, तुरंत काम करें, आज तो दो दिन के अंदर हो जाना।
इन्हीं जगहों से जो पहाड़ के जो रास्ते हैं इनसे उनको होकर गुजरना पड़ रहा है। आ, कई बार जंगली जानवरों का भी सामना करना पड़ता है। एक और साथी हैं, उनसे हम बातचीत करेंगे। उन्होंने जो बताया था रीठा साहिब के लिए जो सिखों का जो यहाँ पर दरबार है वहाँ पर लोग जाते हैं, गुरु का दरबार है वहाँ पर लोग जाते हैं। और वो जो सीमा है करीब यहाँ से 80 किलोमीटर का काफ़ी ज़्यादा रास्ता छोटा पड़ता है। इसके अलावा लोहाघाट के लिए भी यहाँ से डायरेक्ट जा सकते हैं। हमारे एक साथी हैं, वो बताएंगे क्या परेशानियाँ आ सकती हैं और किस तरह से जूझ रहे हैं आप लोग।
नमस्कार। यहाँ पे जो हमारा भाई साहब ने बताया था, जोशी जी ने, बिल्कुल सही बात है। सभी गांव वाले बहुत ही परेशानी से जूझ रहे हैं। अभी जंगलों के रास्ते यहाँ की महिलाओं को, आम नागरिकों को यहाँ से आना पड़ रहा है। कल के दिन यहाँ पे कोई हादसा होता है, कोई जानवर से कोई हादसा होता है, क्योंकि सब जानते हैं यहाँ पे बाघ है, भालू है, सभी हैं यहाँ पे, तो उसका जिम्मेदार कल कौन होगा? तो प्रशासन तो यहाँ पे खाली मुआवजा घर देने आ जाएगी। जिनके घर में ये हादसा होगा उसका दर्द कैसे बांटा जाएगा? वो मुआवजे से बांटा जाएगा। और जो यहाँ पे अभी एक रोड बंद है, रीठा साहिब की बात आप कर रहे हैं, रीठा साहिब धानाचूली होते हुए 180 किलोमीटर पड़ता है, यहाँ से 110 किलोमीटर पड़ता है। वो 70 किलोमीटर यानी पहाड़ में 70 किलोमीटर मतलब तीन घंटे का जो शॉर्ट है, ये सिखों के लिए भी बहुत गौरव वाली बात है कि उनको इतना शॉर्ट रास्ता यहाँ से मिला था। आज वो रास्ता भी उनके लिए भी बंद हो गया है। और साथ में जो यहाँ पे जो काश्तकार हैं, उनकी जो सब्जियाँ यहाँ आती थी वो सड़ सड़ गई हैं ऊपर, उनको काफ़ी नुकसान हुआ है, उसका कौन भरपाई करेगा?
यहाँ पे तमाम महिलाएं भी हमारे साथ में हैं, हम उनसे भी बातचीत करने का प्रयास करेंगे जो लगातार इन दुविधाओं में कितनी हैं, उनसे बातचीत करें। कितनी पीड़ा है आप लोगों को जो आप लोग जो है यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं आज सारे?
सर हम तो ऐसे हैं, मैं भोजन माता हूँ और मैं सिलेंडर यहाँ से परसों बुक करके ले गई यहाँ से मैं। और को, कोई सरकार तो हमको क्या कहते हैं, और समय वोट मांगने के लिए तो हमारे हमको देखती है, घर घर आती है, और आगे पीछे अभी क्यों नहीं देख रही हो सरकार हमको? अभी देखो ना, दिखने वाली सरकार हमारी अभी दिखेगी, कौन हमारे साथ है या कौन नहीं है।
सर मैं आंगनबाड़ी में पसौली में हूँ और हमारे यहाँ मतलब राशन स्कूल का ले आना पड़ता है, वो सिर में ले आना पड़ रहा है। स्वास्थ्य सेवाएं मिल नहीं रही है क्योंकि बच्चों को टीकाकरण हो गया, महिलाओं का डिलीवरी केस हो गई, तो ये मतलब बहुत ही मतलब परेशानी में जा रही है। एक ही डिलीवरी अभी रास्ते में ही हुई है तो वो कितना रोते हुए गई, लगा लो कितनी परेशानी वाली बात है ना। तो विधायक को देखना चाहिए यहाँ पर आके हमारे साथ एक हाथ मिलाए करके, रोड ख़राब है तो उसमें देखना चाहिए ना, आके खुद ही समस्या का हल करना चाहिए। तो ऐसा अभी तक कुछ हुआ नहीं है मतलब। सर बस।
बिल्कुल बड़ी समस्या है। आपने बताया कि जो डिलीवरी है वो भी रास्ते में कहीं उनको करानी पड़ी, कितनी पीड़ा वाली बात है। हम मैडम से बात करते हैं। मैडम आप क्या करते हैं और?
सर मैं कृषि करती हूँ, घर ही का ही काश्तकारी करती हूँ। सर ये रोड से बहुत परेशान हैं हम।
जो आपके जो फल सब्जियां हैं उसका क्या हो रहा है?
सर सब सड़ गए हैं वहाँ, घर में टमाटर वमाटर हुए हैं, सब सड़ गए हैं, वो हो गया इधर उधर। और सर और उधर तो ये विभाग वाले पंद्रह किलोमीटर रोड को खोद रहे हैं, यहाँ दो किलोमीटर को इनने वो नहीं करा। सर ऐसी परेशानी है, बाकी क्या कहूँ मैं अब, धन्यवाद।
बिल्कुल आप देख रहे होंगे न्याय पंचायत ओखलढुंगा सड़क धरना प्रदर्शन, हमारी मांगे पूरी करो, सड़क बनाओ, जन समस्याएं पूरी करो। तो जन समस्याओं को पूरी करने का ये आप जो है ये देख रहे होंगे बैनर लगा हुआ है, बेहद परेशान है, वो अपनी बात कहना चाहते हैं शासन को, प्रशासन को। हालांकि मैं आप लोगों को एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दे दूं, जिलाधिकारी ने खुद यहाँ का निरीक्षण भी किया था और वो प्रयास भी कर रहे हैं कि कैसे होगा, लेकिन कुछ उन लोगों की जो डिमांड्स है वो हमारे माध्यम से सरकार तक पहुँच पाए, हम लोग वो भी प्रयास करेंगे। आप क्या करते हैं सर और किस तरीके की परेशानी से आप लोग जूझ रहे हैं?
सर मैं यहीं ग्राम सभा पसोली का स्थायी निवासी हूँ, पूर्व में क्षेत्रीय पंचायत सदस्य भी रहा मैं। तो सर आज ये जो भूस्खलन हुआ इसके बाद जो यहाँ पर की स्थिति हुई है वो बहुत दयनीय है। बहुत लंबा मोटर मार्ग यह है रीठा साहिब तक का, तो वहाँ के लोग यहाँ पर आ रहे हैं आना जाना। तो हम तो ये कह रहे हैं सर कि जो ये भूस्खलन हुआ है दो किलोमीटर वहाँ से विभागीय सर, सर्वे भी कर दिया गया है लोक निर्माण विभाग द्वारा, तो दो किलोमीटर पड़ रहा है लगभग। और जो इधर से वैकल्पिक व्यवस्थाएं जो ये लोग कह रहे हैं कि वैकल्पिक व्यवस्था, एक रोड रौसिला से सेला नीचे गोला नदी में है, एक उधर ओखलढुंगा से विजयपुर है, तो उन रोडों रोडों का सर्वे किया जाए तो उसमें पैदल आदमी नहीं जा पाएगा। जो गर्भवती महिलाएं हैं या ज़्यादा बीमार लोग हैं वो एम्बुलेंस कहाँ से जाएंगे, कैसे जाएंगे उस रास्तों से। तो वहाँ उतने वहाँ पर खर्च करने के बजाय यहाँ पर दो किलोमीटर में परमिशन लेके जंगलात से, पर्यावरण मंत्री से, मंत्रालय से परमिशन जल्दी दिला करके हमको जो है यहाँ पर की रोड खोल दी जाए। मैं आपके चैनल से माननीय विधायक महोदय से भी ये निवेदन करता हूँ और सांसद महोदय से भी निवेदन करता हूँ कि वो न्याय संगत को बात को ध्यान में रखते हुए और ये लोगों की जन समस्याओं को ध्यान में रखते हुए वो उचित फैसला लेकर जल्दी ही हमारी रोड को खोलने की कृपा करेंगे।
बिल्कुल तमाम समस्याएं हैं जो यहाँ पे लगातार लोग लगे हुए हैं कि किस तरीके से उसका समाधान हो। कुछ सुझाव भी यहाँ पर दिए हैं, अगर शासन प्रशासन इस चीज़ को देखे तो शायद उनकी बात को समझ पाएगा और उसका रास्ता भी निकाल पाएगा, क्योंकि जो वन विभाग है उसमें तमाम जो है परेशानियों का सामना करना पड़ता है, उनके कटान की तमाम समस्याएं होती हैं, वन विभाग की जो जो परमिशंस होती हैं वो जो है काफ़ी क्रिटिकल होती हैं, उसको लेके भी जो है पीडब्ल्यूडी भी विभाग लगा हुआ है। लेकिन इम्पॉर्टेंट ये है कि सरकार यहाँ पर आके खुद निरीक्षण करके अगर जाए तो बेहतर स्थितियाँ जो है पता चल पाएंगी। इनकी डिमांड भी लगातार ये है कि इनके साथ में जाके वो निरीक्षण करे, तब जो है इसका समाधान पूरा हो पाएगा। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ज़रूर पहुँचाइएगा, तभी शासन के जो अधिकारी हैं, जो शासन के लोग हैं, जो प्रशासन है, उन तक बात पहुँच सकती है। नमस्कार।
दोस्तों, हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप इसको यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए और हमारे पेज को फॉलो करें। नमस्कार।